राजनिती में अचानक नेरेटिव महिलाओं के पक्ष में क्यों चला गया है। देश के जितने भी परिवारवादी राजनितिक घराने हैं, उन सभी ने परिवार की राजनिती में भी बेटों को ही आगे बढ़ाया है। राजनितिक परिवारों में राजनितिक विरासत जैसे बेटों के लिए ही आरक्षित कर दी गई है बेटा होने के बाद बेटियों को कभी भी नेतरत्व के लिए आगे नहीं बढ़ाया गया महिलाएं आज राजनिति के नए नेरेटिव केंद्र बन रही है तो इसका श्रेय देश की राजनिति में आए दुरूविय परिवर्तन को चाएगा मद्यप्रदेश में महिलाएं चुनावी नेरेटिव निर्धरित कर रही है किसी राजनेता के लिए मामा और भाई की कमाई मद्परदेश की राजनेती में नया द्रिश निर्मित कर रहा है MP चुनाओं में दो महिने से भी कम समय बचा है और चुनावी राजनेती महिला मतदाताओं के इर्द गिर्द खूम रही है शेवरास सिंग चौहान के रहते त्मे वहाजपा सरकार ने महिलाओं को केंदर में रख कर सारी योजनाओं को एक तरफ मोर दिया है सरकार का खजाना महिला कल्यान की योजनाओं के लिए खूल दिया गया है पूर्मुख्यमंत्री दिग्वेज सिंग राजी के वित्य विभाग के अधिकारियों को पत्र लिख कर धमकी बरहे लेज़े में अगर ये कह रहे हैं कि राजी के तमाम योजनाओं को रोप कर बीजेबी के चुनावी एजेंडे पर सरकार का सारा पैसा खर्च किया जा रहा ह तो इसके पीछे सरकार की महिला कल्यान की योजनाएं और उनके पढ़ रहे सकारात्मक प्रभाव का ही असर है। किसी भी तरह से रोका जाएं। चुनाओं की घूशना के बाद आचार सहीता प्रभावशिल होने के उपरांत भी पूर्व से चली आ रही लावली बहना योजना की राशी बहनों के खाते में जाने से नहीं रोका जाएं। इस पर राजलितिक विवाद तय है। चुनावा महिलाओं को केंद्र में रख कर ही गढ़ा गया है। महिलाओं के कल्यान पर बुनी गई राजनितिक जमाबट में नारिशक्ती वंदन अधिनियम अधिसुचित होने पर महिलाओं की सक्रियता से चुनाओं नतीजे प्रभावित जरूर होगी। महिलाओं से राजनितिक प्यार के दाविदार और हगदार राजनिताओं का फैसला महिलाओं द्वारा ही किया जाएगा। महिला आरक्षन का विरोध करने की हिम्मत कोई भी राजनितिक दल नहीं जुटा सकता। MP में तो पहले से ही ऐसा लग रहा है कि अगली सरकार का फैसला राजनितिक की महिला मत दाता ही करेंगी।